तो मैं पहुंच चुक हूँ एफिल टावर के नीशे देखो मेरे पीछे है आशी सोरी ये टावर है और इसके नीशे चलते हैं आज देखते हैं कैसा ना जा रहा है अज़े गाइस गुड़ इवनिंग और आप सभी का स्वाकत है हमारी एक नई वीडियो में वाज यह सामके साथ कि 40 मिनट तो आज का स्थीन कुछ है साय के आज मैं जाने वाला हूं सराय का लेखांगे वंडर पार्क जो वंडर पार्क है वो सराय का लेखांगे और अभी मेर साथ है मेरा भाई आसीस और यह और मैं अभी जाएंगे मैट्रो पकड़के सीधा सराय का लेखांगे वाज थोड़े जूदे पहन के और फिल निकलते हैं यहां से सीधा सु गाइज आप हम हो चुके हैं रेडी और रूम को करते हैं लोग और चलते हैं दोनों मैंको की तरह मैं पहुंच चुका हूँ बठेगिनिकल गारडन और यहां से मेंट्रो पकड़के चलते हैं सीधा सराय काले खांग और मैंने मास्क भी ले लिया क्योंकि सेफ्टी बहुत जरूरी है सुगाइद अभी हमें टूखन मिल चुगे हैं अब चलो अब हम पहुंच चुके सराइका लेखना और चलते सीधा मंजिल की तरह तो गाइस भाईया लेने गए हैं तिकत तो गाइस अब हम आ चुके हैं देखते हैं और क्या मिलता है एग यहां पर कुणा टाइप में तो है कुछ देखना जब हम्में एक वाटरफॉल तो मिला है पर इसमें तो पानी नहीं है पानी का है है अभी तो यह सस्ते जरीवों का वह त्रफोन है यह सई बहुत है तो गूमते गूमते हमें एक सस्ता प्रामेट टाइप से तो दिख रहा है देख पो जड़ा ही प्रामेट कितना अच्छा है अच्छा है और आके बढ़ने के बाद हमें मिलिया है सस्ता कुछ नार यह कुछ हो हरी है कुछ मिनार नहीं है थो बैस कहने के लिए मापी चाहता हूं लेकि नामें लगाता है कुछ नाम बताया था तो नाम तो मुझे अभी तक ध्यान नहीं है तेको टेड़ा है यह देखा मैंने भी यह लेकिन मुझे नाम नहीं पता इसका और यह थोड़ा टेड़ा है आपको बैक कैमरे से देखाता हूँ और फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं पयरे सस्ते पयरिस में यह गरीब भाईयों हम जैसों के लिए है और अभी हम पहुंचने वाले मिल्कुल आपको दिखाएंगे अलफीट आवर जो गरीब भाईयों का है हम जैसे बैं तावर मैं पहुंच चुका हूँ है आपको यह आपको बजट नहीं है तो आप आ सकते हो जैसे मैं आया हूँ और फिलिंग लोग पैरिस की एकटम एलफिल टावर के पास में बैठके बढ़िया वाली फिलिंग एकटम मज़ा हो दी तो गाइस अब हम चलते हैं एलफिल टावर देखके इसके बारे में इसनी तारीफ करी जा पैसे सब्सक्राइब किसी से पूच भी सकते हो और गूगल में पर साइच कर सकते हो और पारक तो सीधा आप यहां तेख जाएगा और आभी हम आगे की उरकस्थान कड़ते हुए तो आच रूके हमें टूट हुई पिल्डिंग के पीछे, नाम तो पैसे मुझे जादा तर पता नहीं है, बसे बादा पीछे पता हुआ है, इसको नाम इसको पता है, क्या नाम है इसका? को लो जी हम यह बिल्डिंग है टूटी हुई सी यह है हम इसके पीसे चल रहे हैं आपको पचास उर्पे तो देरे बढ़ेंगे लेकिन आपको फुल मजा जाएगा यहां पर ज्यादा ज्यादा पैसे जरू तरी ज्यादा इन्वेस्ट करने जरू तरी है कम पैसो में फुल कि यह बापस जाने की रूटी उस रास्ते पर हैं इजर साइड से देखते हैं कितना और क्या-क्या और रह जुका है यह बंगला बहुत बंगला पता नहीं क्या है यह तीन चीज हमारे के हो चुके हमारे देख चुके हैं अब आगे आगे तक देखते हैं कि आगे कुछ और है या फिर चलें सीधा घर और जिस चीज का हम दोनों को बेसावरी से इंतजार फार वो चीज हमें मिल चुकी है आगे से दिखाते हैं पूरा पूजिशन अगे तो पस्ताज महल भी देखके हम चलते हैं आगे की दोरा पस्ताज महल भी देख लिया और इदर साइड है यह बनी जो बन बोलता है न और अभी आपको दिखाने मादे है वाटर फॉल आपर गुमने मजा भी आरा देखने में अगिदम बढ़िया चीज है जक्कास अभी हमने देखा था स्टैचू अफ यूनिटी पीछे जो देखके हैं और इदर साइड है यह बनी जो बन बोलता है न और अभी आपको दिखाने मादे है वाटर पॉल कि अधिया है यह जाए जाए है जाए है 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 कि अच्छे लगाई सब आम सारा कुछ भूम चुके हैं यह पे जो भी देखने लाइक चीज दी हम देख सुके हैं वह चलते हैं घर की दर्फ निकलते क्योंकि टाइम भी करीब 10 वज लिए हैं अब निकलते हैं सीधा घर की दर्फ और अब हम आचुके हैं निजामुद्दिन रिलवे स्टेशन मतलब मैट्रो स्टेशन यहां से बगरते हैं टेक्निकल गार्टन की मैट्रो सिधा पहुंचते हैं घर और यहां पर वीडियो बनाने में मजा आ रहा कि पिलियर के विए गोरी चक्टे दिखाई दे रहे हैं तो आप पहुंच चुके घर और वीडियो पसंद आज़ें तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और शेल को सब्सक्राइब करने ना भूलें मिलते हैं नए ब्लोग में तब दके टेक केर और बाइबाए को शेट ठोक दिजा माताल का जिए तबागर लाइकर शेट ठोक दिज बहुत बहुत धनेवादाब